आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों, प्रश्न हमारा है कि त्रिज्या आर के गोले चालक को q आवेश से आवेशितकरने पर निम्न स्थितियों में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें निकालनी है। ठीक है, तो हम सबसे पहली स्थिति क्या हमारी कि जब आर जो है त्रिज्या हमारी आर से बड़ी हो, मतलब क्या है कि हमारा बाह्य बिंदु पर हो, जब आंतरिक बिंदु पर आर कैपिटल आर से कम हो, मतलब अंदर के बिंदु पर, गोले की सतह पर और गोले के केंद्र पर, इन चारों स्थितियों में हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है गोली चालक के लिए। ठीक है, और क्या कर रहा है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को दूरी के साथ आरेखित कीजिए, मतलब हमें कैसे बदल रहा है वो भी दिखाना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या कहते हैं इसके लिए, आइए हम लोग चित्र देखते हैं किस प्रकार बनेगा इसका। ठीक, तो ये मान लिया हमारा क्या है, ये जो आर त्रिज्या का है, जो बीच वाला गोला है, ये आवेशित गोली कोश है। इसके लिए मैंने दो और गोले बनाए हैं, ये जो है बाह्य बिंदु पर है और ये हमारा अंतर बिंदु पर है। ये जो है दोनों छोटे छोटे जो डॉटेड बनाए गए हैं, ये दोनों गौसीय पृष्ठ हैं। ठीक है, आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम लेते हैं आर जब बड़ा है कैपिटल आर से, ठीक है, कैपिटल आर ए है, आर स्मॉल आर इससे बड़ा, मतलब हमें क्या निकालना है, बाह्य बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, यानी कि हमें इस कह रहा है कि बाह्य बिंदु पे निकालिए। ठीक है, तो बाह्य बिंदु पे क्या होगा, मैंने बाह्य बिंदु पे कोई बिंदु एक पी ले लिया मान लिया। ठीक है, बिंदु पी को और इसको त्रिज्या मान के, ओ को त्रिज्या मान के एक हमने गोला खींचा, ये जो हमारा क्या कहलाता है, ये गोला, ये गौसियन पृष्ठ कहलाता है। तो हम जानते हैं कि आवेश के वितरण के कारण हम जानते हैं कि इसके हर पृष्ठ के हर बिंदु पे क्या होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई जो है क्या होगी, समान होगी। ठीक है, हर बिंदु पर ई का मान समान होगा। ठीक है, तो इसको अब निकालने के लिए हम क्या करते हैं, पी के चारों तरफ एक छोटा सा अवयव ले लेते हैं जिसका क्षेत्रफल डी ए है। तो इसकी दिशा क्या होगी, डी ए और ई की दिशा, विद्युत क्षेत्र की दिशा यहाँ पे जो है दोनों की क्या होगी, एक ही दिशा में होगी। तो इन दोनों के बीच का कोण क्या होगा, थीटा जो है जीरो डिग्री होगा। तो इससे गुजरने वाला, इस छोटे से अवयव से गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स क्या हो जाएगा, वो अगर डी लिखें तो डी फाई ई बराबर हम जानते हैं होगा ई इंटू डी ए। ठीक है, इसका डॉट प्रोडक्ट ये हमारा होगा, इससे गुजरने वाला, इस अवयव से गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स जो कि बराबर हो जाएगा हमारा E D A cos zero, cos zero का मान वन होता है तो ई इंटू डी ए हो जाएगा। अब पूरे पृष्ठ से गुजरने वाला आर मतलब इस पूरे गौसियन पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स निकालना हो अगर हमें, तो क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे। तो फाई ई हमारा क्या हो जाएगा, डी फाई ई इसका समाकलन बराबर ई इंटू डी ए इसका भी समाकलन, दोनों पक्षों का समाकलन करने पे ये हमारा क्या होगा, ये मतलब होता है इसका कि हमारा किसमें, पूरे क्लोज लूप में। ठीक है, तो यहाँ से फाई ई बराबर ई इंटू डी ए क्या हो जाएगा, ई तो हमारा नियतांक है क्योंकि हमने अभी आपको बताया कि ई जो है हर पृष्ठ के हर बिंदु पर क्या होगा, समान होगा, यहाँ पे बताया था, तो ई का मान बदलेगा नहीं, तो ई चाहे आप समाकलन से बाहर ले सकते हैं, ई इंटू ये डी हो जाएगा आपका फ्लक्स का मान। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या है, चूंकि ये मान हम जानते हैं कि क्या होगा, सरफेस एरिया होगा, मतलब पृष्ठ का क्षेत्रफल, और किसी भी पृष्ठ के क्षेत्रफल के लिए गोले का पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा फ्लक्स क्या हो जाएगा, फाई ई का मान आ जाएगा आपका four pi r square into E. ठीक है, इसको समीकरण आप एक लिख सकते हैं। और गॉस के नियम से हम जानते हैं क्या होता है, गॉस की प्रमेय से, गॉस की प्रमेय से फाई, गॉस ने भी एक विद्युत फ्लक्स का एक फार्मूला बताया था, फाई ई बराबर क्या होता है, क्यू आवेश बटा एप्सिलॉन जीरो, जहां एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, ये है निर्वात की विद्युतशीलता कहलाती है। तो यहाँ से ये दोनों क्या हैं, आपस में बराबर होंगे, क्योंकि दोनों ही किसी पृष्ठ के से संबंधित हमारे फ्लक्स हैं। तो ये दोनों अगर बराबर हैं तो इनको हम लोग क्या करते हैं, बराबर कर देते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा four pi r square into Q, sorry बराबर इंटू ई बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, तो यहाँ से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का परिमाण आ जाएगा हमारा एक बटा four pi epsilon zero into Q बटा, सॉरी क्यू बटा आर स्क्वायर. ठीक है, क्यू बटा आर स्क्वायर हो जाएगा। ये हमारा सूत्र निकल के आ गया। यहाँ से आप देख रहे हैं एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और जीरो, सॉरी क्यू, ये दोनों क्या है, नियतांक हैं। एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो जो है ये नियतांक है, इसका मान होता है हमारा, ये नियतांक है, इसकी वैल्यू होती है नौ गुणे दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर। और क्यू भी क्या है हमारा, नियत है। क्यू का मान अगर मान लें हमारा आवेश जो है, क्योंकि पृष्ठ पर जो आवेश होगा वितरण जो है समान होगा, सारे पृष्ठ पर एक समान वितरित हो जाएगा। जब भी हम किसी गोले का आवेश देते हैं क्या होता है, वो पृष्ठ उसके पृष्ठ पर, सॉरी आवेश उसके पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो जाता है। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ई जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, आर स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती है। ठीक है, यहाँ से ये हमारा चित्र बनाने में इसमें हेल्प करेगा हमारा। ठीक है, यहाँ से चाहे तो हम लोग चित्र बना सकते हैं, लेकिन एक साथ उसका हम लोग चित्र बनाएंगे सबका। ठीक है, अब दूसरा हमारा केस है कि अगर हमारा जो है क्या है, बिंदु जो है इसके अंदर है, गोले के अंदर, तो गोले के अंदर के लिए मैंने मान लिया एक दूसरे बिंदु पी डैश। देखिए ये दूसरा चित्र है, पी डैश जो कि गोले के अंदर है। ठीक है, तो बा वाला आ मतलब क्या है कि बा हमारा जो दिया है वो आंतरिक बिंदु पे, तो मैंने आपको पहले बता दिया कि हम लोगों ने, मैंने मान लिया एक बिंदु हमारा क्या है आंतरिक पे, पी डैश है। ठीक है, तो आपको ये भी पता है, हमें हम लोगों ने पढ़ा है कि अगर हम लोग आवेश देते हैं किसी केंद्र पर, किसी गोले के केंद्र पर आवेश देते हैं तो उसके पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो जाता है। तो ये आवेश इसके पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो गया, तो यानी कि इस गोले के अंदर कोई भी आवेश नहीं है। ठीक है, तो मतलब पी डैश से गुजरने वाला जो हमारा, अगर पी डैश से गुजरने वाला जो गॉसियन पृष्ठ है हमारा, ये इससे, इसके भीतर कोई आवेश होगा ही नहीं। अगर कोई आवेश नहीं होगा तो इससे निर्गत फ्लक्स का मान क्या होगा, शून्य होगा। ठीक है, चूंकि आंतरिक बिंदु पे हमारा क्यू जो है जीरो है, इसलिए क्यू जीरो है तो फाई ई का मान होगा, उससे जो निर्गत फ्लक्स होगा जो कि हमने पढ़ा है ई इंटू डी ए होता है।
ये क्या हो जाएगा आपका? ये आपका शून्य हो जाएगा। ठीक है, अगर ये शून्य हो गया तो ई का मान भी आपका शून्य होगा, क्योंकि डी ए शून्य नहीं हो सकता। तो ई आपका विद्युत क्षेत्र अंदर क्या होगा आपका? शून्य होगा। इसका मतलब है कि आवेशित गोली को इसके भीतर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हर जगह शून्य होती है। ठीक है, ये तो आपका यहाँ कहाँ से कहाँ तक? पृष्ठ पे इसका मान बदल जाएगा और हर जगह शून्य हो जाएगा। अगला हमारा क्या है? अगला हमारा है कि इसकी सतह पर, गोले की सतह पर और गोले के केंद्र पर। तो अगला अगर हम गोले की सतह पर देखें, सा वाला है, शाह है गोले की सतह पर, गोले की सतह, ठीक है। तो गोले की सतह हम देख रहे हैं केंद्र पर, तो हमारा मतलब केंद्र पर तो ज़ीरो है, अंदर हमारा ज़ीरो है। इसके बाद कहाँ तक ज़ीरो होगा वो? आर बराबर ज़ीरो से लेके आर बराबर कैपिटल आर उसके अंदर तक ये हमारा क्या होगा? शून्य होगा। जैसे ही हमारा सतह पे आएगा वो क्या होगा, इसका मान क्या हो जाएगा? वो तुरंत हमें आवेश क्यों प्राप्त हो जाएगा सतह पे, तो इसका मान क्या हो जाएगा? तो मान यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो हमने समीकरण एक लिखा है, मतलब इसके बाहर जो ई बनाया है, ये समीकरण एक लिख देता हूँ, सॉरी ये एक नहीं होगा, तीन होगा। समीकरण तीन में आर का मान जो है कैपिटल आर रख देंगे, तो ई बर, ये वहाँ पे आर बराबर कैपिटल आर, तो समीकरण तीन से क्या हो जाएगा हमारा? समीकरण तीन से ई बराबर हो जाएगा एक बटा four pi epsilon zero into Q बटा कैपिटल आर का होल स्क्वायर। ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण हो जाएगा। कहाँ पर? गोले की सतह पर, जो कि क्या है, एक नियतांक है, क्योंकि क्यू एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो और आर भी यहाँ पे नियत है, त्रिज्या बदलेगी नहीं, ये सारी चीजें नियत हैं, तो ये हमारा क्या मान होगा, एक नियत मान होगा। ठीक है, ये गोले की सतह पे हो गया। अगला हमारा है कि गोले के केंद्र पर। ठीक है, हमसे अगला पार्ट गोले के केंद्र पर दा वाले में कह रहा है कि गोले के केंद्र पर क्या होगा, तो दा देखते हैं हमारा। तो गोले के केंद्र मतलब ओ पर, ओ मतलब ओ पर क्या हमारा आर शून्य है, हमने अभी देखा, क्योंकि गोले के केंद्र पर कोई आवेश नहीं है, आंतरिक बिंदु पर भी कहीं है, मतलब पूरे गोले के अंदर ही, कहीं पे पृष्ठ के अलावा उसके बाहर आवेश है हमारे, अंदर कोई भी आवेश है ही नहीं, क्योंकि वो सारा आवेश हमारे पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो गया है। आवेश दिया और ये पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो जाता है, तो यहाँ पे कहीं अंदर आवेश है ही नहीं, तो इस गोले के अंदर हर जगह हमारी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती, हमने यहाँ भी देखा था। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे भी हमारा ई का मान क्या होगा, यहाँ पे शून्य आएगा। ठीक है, अब इन सारे सारों के लिए हम लोग क्या करते हैं, चित्र बनाते हैं। ये शून्य आ गया, एक मान ये हो गया, ठीक है, दो ये हो गए, और हमारा तीसरा ये, चौथा ये। इन चारों के लिए हमें क्या बनाना है, आरेख खींचना है। ठीक है, हमारा चित्र बनाने के लिए हमारा ये गोलीय कोश है, इस पर आवेश चारों तरफ से वितरित है। ठीक है, ये कैपिटल आर त्रिज्या का है, तो यहाँ पे अगर वाई अक्ष पे मैं क्या लूँ, ई लूँ परिमाण, और आर जो है जो बदल रहा है, अगर एक्स अक्ष पे लूँ तो देखिए हमारा केंद्र पर क्या था, हमारा आर जब जीरो था, ई का मान तब जीरो था हमारा, चौथे में हमने निकाला है।
आर का मान जब आर था इसके अंदर जब तक था तब तक पूरा मान ज़ीरो था, पृष्ठ पर आके इसका मान बदल गया, मतलब इसकी हर जगह पे ये मान शून्य है। जैसे ही पृष्ठ पे आया तैसे इसका मान क्या हमें मिल गया, ये मान हमें नियत मान मिल गया एक बटा four pi epsilon zero q बटा आर स्क्वायर। तो एक नियत मान मिल जाएगा, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक ये आपका थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से एक ऐसे ही इसे यहाँ तक ऊपर तक कुछ आप बना सकते हैं। इसका मान होगा हमारा ये ये जो वैल्यू है, ये मान आपका कितना आया है, ये है हमारा एक बटा four pi epsilon zero into Q बटा आर स्क्वायर, ठीक है। ये इतना मान हमारा ई का है, ये पूरा मान, ठीक है, ये जीरो लिख सकते हैं आप चाहे तो, ठीक है। एक नियत मान हमें प्राप्त हुआ, कांस्टेंट है। इसके बाद क्या हो रहा है, इसके बाद आर आगे बाह्य बिंदु है, मतलब आर का मान क्या है, फिर आर के साथ ई जो हमारा है किस प्रकार है, व्युत्क्रमानुपाती है आर स्क्वायर के, तो इसका हमारा कैसा बोलेगा, परवलयाकार बनेगा, पैराबोला इस प्रकार का कुछ गिराया हुआ है। तो ई हमारा दिख रहा है कि एक बटा आर स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती, तो ये ग्राफ कुछ इस प्रकार से हमारा ऐसे जाएगा। तो ये पूरा हमारा क्या हो जाएगा, आरेख हो जाएगा ई का आर के साथ, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।